दोस्तों कल जो है election commission of India जो है इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस की रिजल्ट जो है वो अनाउंस करने वाला है। तो सारे जो इंडिया के लोग जो है फिराक पे बैठे हैं कि कौन जीतेगा या फिर कौन हारेगा, इस बार हम लोग की नई पीएम जो है कौन होगी। तो इसी के चलते बने बहुत सारी ऐसी पार्टीज है एलिगेशंस लगा रहे हैं election commission of India के ऊपर कि वहाँ पे जो वोट्स वगैरह है वो टेम्पर कर दिया गया है या फिर वहाँ पे जो छेड़खानी बहुत सारी वोट के साथ की गई है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को मैं अगर आंसर करना चाहूँ तो यहाँ पे बात आती है ईवीएम मशीन की। तो दोस्तों यहाँ पे बात आती है ईवीएम मशीन की। तो आप लोग अगर नहीं जानते ईवीएम मशीन में कैसे ईवीएम में वोट को जो है सिलेक्ट किया जाता है और कैसे वहाँ से जो रिजल्ट वो अनाउंस करते हैं election commission of India. तो सारी बातें इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि ईवीएम काम कैसे करता है, क्या वो टेम्पर प्रूफ है और क्या इसके कौन से प्रोज है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएगी। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक जरूर प्रेस करना। तो चलिए इस वीडियो को किक स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस का जो रिजल्ट आने वाला है कल, तो अभी फ़िलहाल बात आती है कि वहाँ पे वोट सिलेक्शन होगी, तो वोट काउंटिंग के बाद जो है रिजल्ट कल अनाउंस होगी। तो दोस्तों इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस में हम लोगों ने जो वोट कास्ट किया था वो किया था ईवीएम मशीन का यूज़ करके। तो ईवीएम मशीन का हम लोगों ने यूज़ करके जो कास्ट किया है वोट, तो वो हम लोगों ने कैसे किया, तो चलिए जानते हैं। नंबर वन क्वेश्चन, क्या है ईवीएम और कैसे ये काम करता है। तो दोस्तों ईवीएम का मतलब है electronic voting machine. तो जैसे कि मैनुअल वोटिंग मशीन पहले थी, जो मैनुअली लोग अंदर जो है कागज़ की पुड़िया जो है फोल्ड कर कर अंदर रखते थे, उसके बाद जो वो काउंट किया जाता था, उसके बाद जो है रिजल्ट आता था। तो अभी ये इलेक्ट्रॉनिकली किया जाता है, तो इसलिए इसका नाम है electronic voting machine. तो दोस्तों ईवीएम के अंदर दो पार्ट्स होती है, एक आपकी होती है कंट्रोल यूनिट और दूसरी होती है बैलॉटिंग यूनिट। तो ये दोनों को कनेक्ट करती है एक पाँच मीटर की वायर। तो जो कंट्रोल यूनिट होती है वो कंट्रोल किया जाता है पोलिंग ऑफिसर के द्वारा। तो यहाँ पर जब भी आप लोग जो है ना कंपार्टमेंट के अंदर घुसते हैं तो वहाँ पर आप लोग को दिखाई देता है बैलॉटिंग यूनिट। तो बैलॉटिंग यूनिट एक्टिवेट करने के लिए कंट्रोल यूनिट में जो पोलिंग ऑफिसर बैठे हैं उनको जो है वो बटन एक प्रेस करना पड़ता है, उसके बाद जो है वो एक्टिवेट हो जाता है और आप जो है आपकी वोट को कास्ट कर सकते हैं। वहाँ पे इजीली आपको सारे जो है ऑप्शन मिल जाते हैं, जहाँ पे अलग अलग कैंडिडेट की जो सिंबल्स के साथ और नाम के साथ वहाँ पे आप लोग को दिखा देगा। वहाँ पे आप लोग सिर्फ और सिर्फ जाकर बटन को प्रेस करना है, प्रेस करने के साथ साथ जो है आपकी वोट जो है कास्ट हो जाएगी। नंबर टू है, क्या यहाँ पे लेटेस्ट ईवीएम यूज़ किया गया था और उसका नाम क्या है और कैसे वो काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो लेटेस्ट ईवीएम मशीन यूज़ किया गया था वो था vvpat ईवीएम। तो दोस्तों vvpat का मतलब है voter verified paper audit trail. तो दोस्तों यहाँ से जो है वोटर वेरीफाई कर सकते थे कि वो जिनको कास्ट किया है वोट वो सही है कि नहीं। तो दोस्तों जब भी आप लोग जो कास्ट करते हैं वोट, तो साइड में जो सील बॉक्स होती है उसके अंदर एक पेपर जो है वो प्रिंट होके बाहर आता है। वो प्रिंट के अंदर होता है कैंडिडेट की सिंबल। जिस कैंडिडेट को आपने इलेक्ट किया उस कैंडिडेट की सिंबल आपको दिखाई देगी, सात सेकेंड तक आंखों के सामने रहेगा ताकि आप वेरीफाई कर पाए कि आप जिसको भी कास्ट किया है वोट वो और प्रिंटेड पेपर जो है वो एक है कि नहीं। अगर एक है तो उसके बाद एक अलार्म बजता है, उसके बाद आपको वो जो है एरिया छोड़ के बाहर आना पड़ता है। तो इस तरीके से आप सक्सेसफुली इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस में वोट को कास्ट कर सकते हैं। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन होता है क्या एडवांटेज है ईवीएम की। दोस्तों ईवीएम मशीन जो है वो बैटरी ऑपरेटेड है, तो यहाँ पे रिमोट एरिया की बात नहीं आती, इलेक्ट्रिसिटी अगर नहीं है तो वो सब प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। यहाँ पे आप लोग जो है डायरेक्टली किसी भी जगह पे जो है वो मशीन ले जाकर आप जो है वोटिंग प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते थे। तो पहले ट्रेडिशनल जो वोटिंग प्रोसेस थी वो वहाँ पे पेपर बैलेट थी, तो पेपर बैलेट में बहुत सारी टेम्परिंग इश्यूज वगैरह आती थी। अपार्ट फ्रॉम that जो रिजल्ट की सिलेक्शन होती थी वो करने में बीस से तीस घंटे से भी ज़्यादा लग जाती थी। तो अभी फ़िलहाल जो है कुछ घंटों में जो है रिजल्ट अनाउंस हो जाता है। तो इस तरीके से बहुत रिडक्शन हो गई है टाइम की, और यहाँ पे बहुत अच्छी सिक्योरिटी के साथ आप लोग को जो है एफिशिएंट का रिजल्ट आप लोग को देखने को मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है ना कॉस्ट एफिशिएंट की बात करें तो यहाँ पे पहले पेपर बैलेट में बहुत सारे पेपर की जो कॉस्ट है वो लग जाती थी, और साथ ही साथ वहाँ पे अप्स एंड डाउन जो उसकी कैरिंग चार्ज वगैरह होती है, सिक्योरिटी चार्जेस, वो सब बहुत ज़्यादा थी। लेकिन अभी फ़िलहाल जो ईवीएम की मदद से सब कुछ जो है बहुत एफिशिएंटली और लो कॉस्ट में होने लगा है। अगला क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या ईवीएम को टेम्पर या फिर मैनिपुलेट किया जा सकता है? तो ये जो election commission of india है इन्होंने डायरेक्टली कह दिया है कि ये जो है इम्पॉसिबल है, क्योंकि एक हैकाथॉन चैलेंज होती है, आप लोग को अगर पता है इंडिया के बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े जो हैकर्स होते हैं वो आते हैं इस कंपटीशन में भाग लेते हैं, या फिर नए जो इमर्जिंग स्टूडेंट्स हैं इन फील्ड में वो आते हैं और ये प्रोग्राम में शामिल होते हैं। तो यहाँ पे उन लोगों ने एक टास्क दिया था कि ये जो ईवीएम मशीन है इसको हैक करके दिखाओ, इतनी प्राइस मनी आपको मिलेगी। अंत तक जो है कोई भी ईवीएम मशीन को हैक नहीं कर पाया। तो इस तरीके से ये प्रूव हो जाता है कि कितनी सेफ है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर बात आती है क्या क्या सेफ्टी मेजर्स है ईवीएम मशीन के अंदर, तो दोस्तों ईवीएम जो मशीन है इसके अंदर बहुत सारी सेफ्टी मेजर्स है। कोई भी अगर टेम्पर करना चाहे तो वो नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे पर वन मिनट में सिर्फ और सिर्फ आप लोग को पांच वोट्स ही दे पाएंगे, और साथ ही साथ मैक्सिमम वोट कैपेसिटी एक जो मशीन है उसके अंदर है सिर्फ और सिर्फ टू थाउजेंड। तो यहाँ से आप लोग पता कर सकते हैं कि ये जो टेम्परिंग इशू वगैरह जो एलिगेशंस अभी आ रहे हैं election commission of india के ऊपर, ये बिल्कुल ही फॉल्स एलिगेशंस है। यहाँ पे आप लोग को जेन्युइन और ट्रांसपेरेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस में। दोस्तों ईवीएम जो है कहाँ लॉन्च किया गया था, क्या ये बाहर की है, क्या ये इंडिया की है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये कंप्लीटली जो है इंडिया के अंदर बनाया गया, तो ये फर्स्ट हमारी इंडिया जो है ऐसी देश है ईवीएम का यूज करके इलेक्शन होता है। तो इस तरीके से अगर बात करें तो फर्स्ट कब हुआ था, तो नाइनटीन एटी टू में केरला की कॉन्स्टिट्यूएंसी की जो इलेक्शन होती थी वहां पर जो ये यूज किया गया था। और ईवीएम मशीन को इन्वेंट किया था एम बी हनीफा के नाम के एक व्यक्ति ने, जिन्होंने नाइनटीन एटी टू में इंडिया के अंदर ये फर्स्ट जो है लॉन्च किया था। तो इस तरीके से जो है ईवीएम का इन्वेंशन हुआ इंडिया के अंदर, और इंडिया के अंदर ही पहली बार ये यूज़ किया गया था केरला कॉन्स्टिट्यूएंसी में। तो सुनकर बहुत अच्छा लगता है यार, इंडिया में कुछ बहुत ही इनोवेटिव सा चीज़ इन्वेंट किया गया था। उन सालों में इलेक्ट्रॉनिक्स की उतनी जो डिमांड नहीं थी और यहाँ पे इंटरनेट वगैरह की कनेक्शन कोई भी नहीं थी, तब ये इन्वेंशन हुआ है। तो हम लोग सभी प्राउड फील करते हैं कि हम लोग इंडियन हैं। तो दोस्तों फाइनल क्वेश्चन, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे लोग कहते हैं कि कभी अगर वोटिंग चलते समय अगर वोटिंग मशीन खराब हो जाती है तो क्या होता है। तो दोस्तों मान लीजिए कि यहाँ पे दो सौ लोगों ने वोट जो है कास्ट कर दिया है और उसके बाद जो है दो सौ लोग लाइन पे खड़े हैं। तो दो सौ लोग जो कास्ट कर दिया है वोट, उसके बाद वोटिंग की जो ईवीएम मशीन है वो ख़राब हो गई। तो अभी क्या होता है, यहाँ पे जो वोटिंग मशीन है वो रिप्लेस कर दिया जाता है नए मशीन के साथ और उसके बाद जो है रिज्यूम कर दिया जाता है वो वोट्स जो पेंडिंग थे दो सौ। तो आपके मन में ये क्वेश्चन आया होगा कि जो वो दो सौ वोट जो पहले हो गए वो कहाँ गए। तो दोस्तों वो पुराने मशीन के अंदर जो मेमोरी होती है कंट्रोल यूनिट की, तो उसके अंदर सेफली जो है सेव होके पड़े रहते हैं। तो बाद में जब अकाउंटिंग होती है उस पर्टिकुलर एरिया की, वो दोनों के दोनों मशीन, जो नई और पुरानी मशीन, वो दोनों को एक साथ जो है एक साथ जोड़ते हैं और साथ ही साथ वो पूरे जो वोटिंग प्रोसेस की काउंटिंग उन दोनों को मिलाकर किया जाता है। तो इस तरीके से जो है वोटिंग प्रोसेस काम करता है। तो मैं आशा करूंगा आप लोगों को पूरी प्रोसेस समझ में आ गई कि इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस में वोटिंग प्रोसेस कैसे हुआ था, ईवीएम का क्या यूज़ है, ईवीएम की क्या सेफ्टी गाइडलाइंस है, ईवीएम की क्या एडवांटेजेस है, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दिया। आप लोग को पता चल गया कि क्यों जो है ईवीएम को टेम्पर नहीं कर सकते और बहुत ही सिक्योर जो है वोटिंग प्रोसेस इंडिया के अंदर होती है ईवीएम का यूज़ करके। तो दोस्तों आशा करूंगा ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक जरूर प्रेस कीजिएगा। आपकी जो वैल्यूएबल सजेशन है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपको क्या लगता है इस साल की जो पीएम है वो कौन होगी, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। और ये कहना चाहता हूँ कि सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, नीचे सब्सक्राइब का बटन प्रेस करो, साइड में घंटी है प्रेस करो। ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियो मैं डालता रहता हूँ और मिलते हैं किसी अगले वीडियो के अंदर। Till then have a wonderful day, stay alert, stay safe, see ya, bye bye.